अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर आज हम बात करेंगे आपकी सेहत की और योग से जो तमाम रोगों से मुक्ति आपको मिलने जा रही है उसकी। योग आज भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में लोगों की दिनचर्या का हिस्सा बन चुका है। यह न केवल हमें तन मन से स्वस्थ रखता है बल्कि तमाम बीमारियों से भी दूर रखता है। हार्ट, बीपी, शुगर जैसी बीमारियों के अलावा मोटापे को कम करने के लिए भी पूरी दुनिया में लोग योग का इस्तेमाल करते हैं। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे, समझेंगे वो कौन-कौन से योग हैं जो थोड़े समय में कहीं पर भी किए जा सकते हैं। एक खास बात जो है वो ये कि कई लोग योग को ऐसी क्रिया के रूप में लेते हैं जो बड़ी ही कठिन होती है, आ, लेकिन ऐसा नहीं है। योग बड़ा ही सहज है, योग सरल भी है। हाँ, इसके कुछ सोपान होते हैं अलग-अलग जो कि आपको धीरे-धीरे लेवल अप करते हैं, लेकिन आ, कोई भी कहीं भी किसी भी रूप में योग कर सकता है। हाँ, आपको एक प्रशिक्षित व्यक्ति की देखरेख में योग को करना हमेशा से गुणकारी और लाभकारी माना जाता है। खासकर कामकाजी लोगों के लिए कौन सा योग सबसे बेहतर है, ये सब बताने के लिए मेरे साथ आज बहुत खास मेहमान, हम स्वागत करते हैं अनुष्का दानी का। अनुष्का दानी डींगरा जानी मानी योग एक्सपर्ट हैं। बहुत बहुत स्वागत है अनुष्का आपका। और हमारे साथ हैं ज्योति श्रीवास्तव, फाउंडर हैं फिटनेस फंडा की। ज्योति जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अनुष्का जी, आप इसे चर्चा की शुरुआत करते हैं और आज सबसे पहले सबसे बुनियादी चीज़ें, सबसे ज़्यादा डर लगता है लोगों को कि भाई योग कहाँ से शुरू करें, हमें योग आएगा या नहीं आएगा। तो योग की कुछ बुनियादी बातें, कुछ बेसिक चीज़ें अगर बता दें जो शुरुआत करना चाहें आज से हमारे शो को देखने के बाद।
ज़रूर मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि योग की जो शुरुआत है वो आपके दिन के सुबह उठने से लेके रात को जब आप सोते हैं तब तब तक आप योग का इस्तेमाल, योग का यूज़ कर सकते हैं। हम कहते हैं कि योग के अंदर आठ लिम्स होते हैं, अष्टांगा बोला जाता है उसको। तो अगर आप सोचें तो हम यमा से लेकर के समाधि तक योग का उपयोग करते हैं। यमा का मतलब होता है डिसिप्लिन और समाधि का मतलब होता है एनलाइटमेंट। तो आप देख, आप इसी के इसी यही जर्नी आपको बता देगा कि इसी के ही दौरान हम हर चीज़ के अंदर हमारे अंदर एक योग का एप्लीकेबिलिटी होती है।
जी बिल्कुल, जो लोग शुरुआत करना चाहें वो कहाँ से शुरू कर सकते हैं? वो बुनियादी आसन से करें, प्राणायाम से करें, उनके लिए कुछ टिप्स दे दें मैम।
अगर हम शुरुआत की बात करें तो depending from body to body, हर इंसान की बॉडी पे और उनकी शारीरिक हेल्थ से ही डिपेंड करता है कि हम उनको कहाँ से शुरुआत कराएं। सबसे पहला तो कि वो एक सर्टिफाइड इंस्ट्रक्टर जो आपको अच्छे से गाइडेंस कर सके, हर योग के बारे में, हर आसना के बारे में आपको अच्छे से बता सके और आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है, उस वो ज़्यादा ज़रूरी है सिर्फ करने से। तो जब आप शुरुआत करें सबसे पहले तो किसी करेक्ट गाइडेंस के अंडर। सेकंड जो आता है वो ये है कि आप स्लोली शुरुआत करें। योग एक बहुत बड़ी जर्नी है, आज ही नहीं आपको आ जाएगा।
हम्म,
आप एक आसना सीखना चाहते हैं तो आप आज ही में वो आसना नहीं सीख सकते। आपकी बॉडी पहले उसको प्रिपेयर करती है ताकि वो आसना आपको समझ आ सके और आप उस आसना को परफॉर्म कर सके। तो हम यही सिखाएंगे, हम यही सिखाते हैं कि आप शुरुआत बिल्कुल स्लोली करें और एक सर्टिफाइड इंस्ट्रक्टर के गाइडेंस के अंडर करें।
बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है कि आप किसी विशेषज्ञ की निगरानी और देखरेख में ही योग के आसनों को सीखें और उन्हें अपने जीवन में आत्मसात करें।
चाहे वो ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी हमारा योग है तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज।
एक और ख़ास मेहमान ईरा त्रिवेदी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, जानी मानी योग एक्सपर्ट हैं। इनफैक्ट मैं ईरा के पास ही चलना चाहूँगा। ईरा, आ, थोड़ा सा बताएं, जो मैं अभी अनुष्का जी से और ज्योति जी से दोनों से बातचीत कर भी रहा था, और बेसिक जो है जहाँ से योग की शुरुआत होती है किसी के जीवन में, अगर वो मोमेंट है इस शो के बाद अगर लोग योग अपने जीवन में उतारना चाहें तो शुरुआत कहाँ से करें ईरा? चलिए, संपर्क संभवतः वहां तक नहीं हो पा रहा है। इसी सवाल के साथ ज्योति जी के पास चलूंगा। ज्योति, शुरुआत कहाँ से करनी है?
शुरुआत I think हमें आ, ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि पहले तो हमें फिट होना है, तो उसी दिन शुरुआत हो जाती है कि मुझे फिट होना है, स्वस्थ रहना है, शुरुआत उसी दिन से हो जाती है। एंड दूसरा आ, दूसरा स्टेप ये होता है कि कि I think हमें अंडर गाइडेंस, एक्सपर्ट के गाइडेंस में स्टार्ट करना चाहिए और हमें अपनी बॉडी को समझते हुए तब जाके अपने बॉडी के ऊपर काम करना चाहिए। इस ये कोई दो दिन या तीन दिन या तीन महीने का नहीं होता है। योगा इज़ ऑल अबाउट कि आप अपने हेल्थ के लिए पूरे टाइम, लॉन्ग टाइम के लिए आप काम कर रहे हैं। तो इस स्टार्टिंग विद द कि आप बहुत ही आराम से जाएं, ग्रेजुअली एंड स्लोली स्लोली आप जाना स्टार्ट करें तो डेफिनेटली आप योगा में आप आगे आगे आप बढ़ते भी जाएंगे। जैसे जैसे फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज होगी, जैसे जैसे आपके रेंज ऑफ मोशंस आपके इंक्रीज होंगे, तो डेफिनेटली आपकी फिजिकल एक्टिविटी योगा में और इंक्रीज होती जाएगी।
ज्योति, एग्जैक्टली लोगों की शिकायत यही होती है कि हम तो फ्लेक्सिबल हैं नहीं साहब, हम तो झुक नहीं पाते हैं, अपने उंगलियों से अपने पैर के अंगूठे को नहीं छू पाते हैं, थोड़ा सा बेंड नहीं हो पाते हैं, तो शायद योग हमारे लिए नहीं बना है। उनके लिए आप क्या कहेंगी?
हम्म। तो सिंपली मैं हमेशा ये बोलती हूँ कि आ, हमेशा अब जब भी हम उठते हैं, सुबह उठते हैं, तो I think we need a stretching, हमें स्ट्रेचिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो I think हमें स्ट्रेचिंग करनी बहुत ज़रूरी है, हर एक इंसान को करना ज़रूरी है।
हम्म
ऐसा नहीं कि केवल एक बूढ़े को करना है या किसी बच्चे को करना, हर एक किसी को स्ट्रेचिंग करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैंने स्ट्रेचिंग एक दुपट्टा स्ट्रेचिंग मेरा एक्सरसाइज है जो मैं दुपट्टे को यूज़ करके स्ट्रेचिंग करवाती हूँ, ताकि बॉडी में वो फ्लेक्सिबिलिटी आए। एंड जब हमारी स्ट्रेचिंग प्रॉपर होती है तो बॉडी में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी आती है कि धीरे धीरे हर कोई वो एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर देता है।
जी
एंड स्ट्रेचिंग भी ऐसा नहीं होता है, थ्री टू फाइव मिनट्स लगते हैं। जैसे ऑफिस जैसे बहुत सारे ऐसे होते हैं कि नहीं हमारे पास तो टाइम नहीं है, आई थिंक थ्री मिनट्स तो सबके पास टाइम आता है। देर आर सम स्ट्रेचेज जो अगर वो करेंगे तो definitely they can increase the range of motion.
Absolutely, यानी कि आप योग में पहले ही दिन एक्सपर्ट नहीं हो जाएंगे, धीरे धीरे आपकी रेंज ऑफ मोशंस खुलेंगे, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी इन्हांस होगी और तब जाके उस मकाम तक आप आ पाएंगे जिसमें आप तमाम experts को देखते हैं। लेकिन शुरुआत ज़रूर करें, ये सोच कर कि हम शायद ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं है, हमसे योग नहीं हो पाएगा, ये सोच कर बैठे ना रहें। योग कहीं से भी शुरुआत हो, वो इंपॉर्टेंट है कि शुरुआत ज़रूर हो। ईरा जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। ईरा जी, आप बेसिक्स तो हमने समझ लिए आ, अनुष्का जी से और ज्योति जी से। अब मैं आपके पास आ रहा हूँ सीधा उन लोगों का सवाल लेकर जो कोमॉर्बिड्स हैं, ख़ास तौर से जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उनमें से भी डायबिटीज़, हार्ट डिजीज़ बहुत ज़्यादा प्रिवलेंट है ये बीमारियां। ऐसे कोमॉर्बिड लोगों के लिए योग में क्या है ताकि वो निरोग रहें? मुझे लगता है कि संपर्क नहीं हो पा रहा है, आ, कोशिश हम लगातार कर रहे हैं। आ, अनुष्का जी के पास चलते हैं। अनुष्का जी, जैसे मैं कह रहा था कि diabetes, heart disease, pre diabetic लोग, ब्लड प्रेशर से जुड़े हुए लोग, हाइपरटेंशन खास तौर से, ये आजकल ऐसी बीमारियां हो गई कि हर थायराइड, ये हर किसी की ज़िंदगी में है, हर दूसरा तीसरा चौथा आदमी इस इनमें से किसी न किसी बीमारी की चपेट में है। तो ऐसे लोगों के लिए योग में क्या निदान है और किस तरह के योग उन्हें करने चाहिए?
देखिए, इसलिए बोला जाता है कि yoga is for all, yoga सबके लिए है, चाहे वो कोई बीमारी हो, चाहे वो कैसा भी कोई रोग हो।
हम्म
तो इन जिन लोगों को किसी भी प्रकार का रोग है उन लोगों के लिए सबसे पहले तो इम्पॉर्टेंट हो जाती हैं ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज, क्योंकि जब आप माइंड और बॉडी का कनेक्शन साथ लेके आना शुरुआत करते हैं तो आपके हार्मोन्स जो हैं वो ज़्यादा अच्छे से काम करना शुरू करते हैं। तो वहीं से फिर उसके बाद आती है आपकी आसना की प्रैक्टिसेस। इसलिए बोला जाता है कि आप सही गाइडेंस के अंडर प्रैक्टिस करें कि आप हाइपरटेंशन है या थायराइड है या ब्लड प्रेशर लो है या हार्ट डिजीजेज हैं, हर रोग के लिए एक अलग-अलग प्रकार की आसना की प्रैक्टिस बनाई गई है। कुछ आसना हाई बीपी वाले नहीं कर सकते, तो कुछ आसना हार्ट अटैक वाले या हार्ट पेशेंट्स नहीं कर सकते। लेकिन हर रोग के लिए आसना और प्राणायामा दोनों ही बनाए गए हैं और उससे आपको ज़रूर बेनिफिट हो सकता है।
जी बिल्कुल। आ, मैं उस पर भी आऊँगा कि कौन-कौन से आसन नहीं करने हैं, ख़ास तौर से जो कोमॉर्बिड लोग हैं। आ, लेकिन ज्योति जी के पास अब चलूँगा। ज्योति जी, आ, ये जो कॉमन डिजीज़ आजकल हो गई हैं, हाइपरटेंशन, हार्ट डिजीज़, थायराइड, इनके लिए कौन-कौन से योग सही रहेंगे आ, और कहाँ से इन लोगों को शुरुआत करनी है?
आई थिंक योग जैसे बोला जा रहा है ना कि योग तो सबके लिए, जैसे मोदी जी भी बोलते हैं कि योगा को वो प्रमोट करते हैं, तो आई थिंक योगा तो हम हर एक बच्चे को करना चाहिए, हर एक बूढ़े को करना चाहिए, हर एक इंसान को करना चाहिए। एंड एक्चुअली में देखा जाए तो हमारी लाइफस्टाइल एक ऐसी सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो गई है जिसकी वजह से डिजीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे हैं, चाहे वो हाइपरटेंशन हो, चाहे वो थायराइड हो, चाहे बीपी हो। आई थिंक ये बीमारियाँ इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है बिकॉज ऑफ सेडेंट्री लाइफस्टाइल। तो हमें एक्टिव होने की ज़रूरत है, हमें चलने की ज़रूरत है, हमारी बॉडी को मूव करने की ज़रूरत है। तो योगा इज़ अ, योगा के थ्रू बॉडी जितनी मोशन में आएगी, जितनी फ्लेक्सिबल होगी, जैसे कि ब्रेथ वर्क होता है उस पर आप अपने ब्रेथ के अकॉर्डिंग आप अपने योगा को करना स्टार्ट करते हो, अपनी बॉडी को मूव करना स्टार्ट करते हो। तो I think this is the best way कि आप अपने बॉडी को हील कर सकते हो और अपने सोल को भी हील कर सकते हो।
एब्सोल्युटली। अनुष्का जी, आ, कुछ आसन जो आप बताना चाहें, आ, आसान हैं और कारगर हैं।
सबसे पहले तो मैं आपको यही बताऊंगी कि जो सूर्य नमस्कार है वो एक बेसिक आसना प्रैक्टिस में माना गया है जो कि हर कोई कर सकता है। उसके अंदर एक कुछ छोटी-छोटी ऑल्टरेशंस होती हैं, कुछ छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो हमें ध्यान रखनी होती हैं कि अगर आप हाई बीपी है आपको या आपको बैक के इश्यूज़ हैं तो उसमें वेरिएशंस दिए जाते हैं। लेकिन सूर्य नमस्कार एक ऐसा सीक्वेंस है जिसके अंदर आप सारे आसना को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और साथ में आपकी बॉडी बहुत एक्टिव फील करती है वो आसनास करने के बाद। तो सबसे पहले तो मैं आपको सूर्य नमस्कार ही करके दिखाना चाहूँगी। आप अपने शोल्डर्स को रोल बैक करेंगे, हाथ को ऊपर लेके जाते हुए हल्का सा आर्च बैक करेंगे, ऊपर देखेंगे। अब ये आसना हार्ट पेशेंट्स के लिए, क्योंकि हमारी चेस्ट ओपनिंग है तो ये हार्ट पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा आसना है। हमारे पाम्स अब नीचे जाएंगे पैरों के पास और सर हमारी शिन बोन के पास।
यहाँ से तीसरा आसना अर्धोत्तानासना, आपकी स्पाइन पैरेलल हो जाएगी ग्राउंड से, नेक और स्पाइन एक लाइन पे रहेगी, इससे आपके हैंड भी अच्छे से खुलेंगे। आप राइट लेग बैक लेके जाएंगे, सामने देखेंगे, अश्व संचालन। लेफ्ट लेके जाएंगे दंडासना, अपनी knees down, chest down, chin down, अष्टांग नमस्कार। यहीं से आप अपने टोस को एक्सटेंड करेंगे। अप भुजंगासना, ये भी हार्ट पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छा आसना माना गया है। अपने टोस को टक करके पर्वतासना पे आएंगे। ये एक रेस्टिंग पोज है जो बीपी के पेशेंट्स, हाइपरटेंशन, थायराइड, ये महाबंधा बोला गया है इस आसना को, उनके लिए बहुत ही अच्छा आसना है। यहाँ से बालासना, ये आसना भी हाइपरटेंशन, थायराइड, डायबिटीज, उन सब के लिए बहुत ही अच्छा आसना है। इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगी अर्ध मत्स्येंद्र आसना, जिसके लिए ट्विस्टिंग बोला जाता है इसको। स्पाइन की ट्विस्टिंग होती है और आपके साइड में जो ऑर्गन्स हैं उनकी डिटॉक्सिफिकेशन। ये कुछ ऐसे आसना हैं जैसे कि जानुशीर्ष आसना, अपने पैरों को सीधा रख करके सर को नीचे लगाना,
और इन सारे आसनों की अच्छी बात क्या है कि ये बिल्कुल जो भी आपने बताए हैं, जितने भी आसन, ये बड़े आसान लग रहे हैं।
पश्चिमोत्तान आसना, जानुशीर्ष आसना।
आप I am sure आसान हमें लग रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इतना आसान हो, क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी भी डिपेंड करेगी आपकी। इसीलिए कहते हैं कि विशेषज्ञ की देखरेख में करें, लेकिन ये ईजी टू do है, ईजी टू परफॉर्म है और मुझे लगता है कि हर किसी को ये आत्मसात ज़रूर करने चाहिए। आ, इरा त्रिवेदी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। अगर इरा, आपको मेरी आवाज़ आ पा रही है?
हाँ जी, आ रही है, आ रही है।
हाँ इरा जी, पहले तो बहुत बहुत बधाई आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की। और अब ज़रा हमारे दर्शकों को बताएं कि शुरुआत वो लोग कहाँ से कर सकते हैं, उन लोगों के लिए जिन लोगों के लिए योग अब तक एक दूर की कौड़ी रही है, वो जो शुरुआत करना चाहें, योग को अपनी ज़िंदगी में उतारना चाहें, तो कहाँ से शुरू करें इरा?
पहले मैं सबको international yoga day पे विश करना चाहूँगी और मैं अपना थोड़ा सा परिचय भी देना चाहूँगी जो एंकर आपने दिया नहीं। um, मैं थोड़ा सा थोड़ा सा लोगों को बताना चाहूँगी कि मैंने योग शुरू किया था।
क्या आपसे संपर्क नहीं हो पाया? <laughs>
हाँ हाँ नहीं हाँ परिचय देना थोड़ा सा ज़रूरी है, पर आ, क्योंकि योगा डे एक बहुत काफ़ी इम्पोर्टेंट डे है योगा जितने भी टीचर्स हैं, क्योंकि वो एक हम लोगों के लिए ऐसा लगता है कि हमारा बर्थडे है इस दिन पे, जो हम लोग अपनी लाइफ डेडिकेट जिस चीज़ पे करते हैं वो इतने इतना सेलिब्रेट हो रहा है और और इतनी अच्छे से सेलिब्रेट हो रहा है और जितना अटेंशन मिलता है और ये इतनी बड़ी।
प्लीज कंटिन्यू प्लीज अपना इंट्रोडक्शन दें, अपने अंदाज में, अपने शब्दों में आप अपना इंट्रोडक्शन दे सकती हैं इरा।
Thank you. नहीं, मैं बोलना चाहूँगी कि मैं मैं हूँ ईरा त्रिवेदी और मैं राइटर हूँ और मैंने ज़िंदगी अपनी स्टार्ट की थी राइटिंग में। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं योग के फील्ड में इतना आगे पहुँच जाऊँगी, पर मुझको लगता है कि बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। और 10 साल पहले आ, मैंने international yoga day पे राजपथ में क्लास सिखाई थी जिसमें प्रधानमंत्री भी थे और वो शुरुआत थी और वहाँ हमने Guinness Book of World Record create किया था for the biggest ever yoga day class और वहाँ से शुरुआत हुई थी आ, मेरी भी एक बहुत बड़ी तरीके से योगा में और हमारे नेशन की और पूरी दुनिया की। और आज international yoga day एक इतना सुंदर डे है जो हम सबको मोटिवेशन देता है, इंकरेजमेंट देता है आगे बढ़ने के लिए इस बात में। तो जैसे आपने प्रश्न पूछा अभी कि इसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, लोगों को लगता है कि योगा तो सेलिब्रेट हो रहा है पर मैं कैसे स्टार्ट करूं। मैं ये बोलना चाहूँगी कि अभी जो आपने स्क्रीन पे सूर्य नमस्कार देखा, आपको शायद से लगा होगा कि मुश्किल है या ये मैं नहीं कर सकता हूँ, मैं तो नीचे अपने अपने टोज़ भी नहीं छू सकता हूँ, अगर मैं छुआ तो मेरा बैक पेन हो गया। अगर आप वैसे हैं तो आप बिल्कुल बेचैन हैं। मैं भी ऐसी ही थी जब मैंने योगा स्टार्ट किया था। मेरे लिए बहुत एक दूर का सपना था कि मैं अपने टोज़ को टच कर पाऊँगी। मेरी बॉडी बहुत स्टिफ थी, मेरी बॉडी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। मैं एक्चुअली नेशनल लेवल पे स्क्वॉश खेलती थी जो एक बहुत एग्रेसिव स्पोर्ट है, और उसके बाद मेरी बॉडी में, स्पाइन में बहुत सारी इश्यूज हो गई थी। और योगा ने फिर जब मैंने स्टार्ट किया तो धीरे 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 मेरी शुरुआत हुई और मैं यहाँ तक पहुँची। तो अगर मैंने इसको स्टार्ट किया तो मुझको लगता है कि कोई भी इसको स्टार्ट कर सकता है, आपकी जो उम्र हो, जो आपकी बॉडी शेप हो, जो आपकी स्ट्रगल्स हो, क्योंकि योग तो ऐसा है कि एक बहुत ही फ्लेक्सिबल एक्सरसाइज है ये, और ये ऐसा है कि मीनिंग ये कहीं कैसे भी अडेप्ट हो सकता है। तो आज के दिन मैं आपको ये बोलूँगी कि अगर आपको लगता है कि मैं फिजिकल योगा तो कर ही नहीं सकता हूँ क्योंकि मैं, मेरी बॉडी ऐसी है ही नहीं, तो आप अपने श्वास से स्टार्ट करिए, अपने ब्रेथ से, और आप प्राणायाम का अभ्यास करें। प्राणायाम तो इतनी सुंदर चीज़ है कि कोई भी कर सकता है और उसके बेनिफिट्स इतने इतने ज़्यादा हैं। मुझको आज के दिन में मैं बोल सकती हूँ कि पिछले 20 साल से।
शुरुआत ज़रूर करें। आपने बिल्कुल सही कहा, एग्जैक्टली मेरा पॉइंट ही यही था आ, कि कई लोग ये सोचते हैं कि हम फ्लेक्सिबल नहीं हैं, लेकिन आपने अपनी जर्नी के थ्रू, अपने एग्जाम्पल के थ्रू अच्छे तरीके से बताया। इनफैक्ट हमारे जो सारे गेस्ट हैं उन सब ने बताया कि शुरुआत कीजिए, चाहे आप श्वास से कीजिए, प्राणायाम से कीजिए, शुरुआत ज़रूर कीजिए। एक दिन आप ज़रूर वो लेवल अटेन करेंगे, लेकिन उसके लिए शुरुआत और फिर कंसिस्टेंसी, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे रुकना है, मैं तीनों मेहमानों के पास लौट रहा हूं एक छोटे से ब्रेक के बाद। आ, कुछ और बातें हमारे आज के मेहमानों के साथ।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और आइए फटाफट से आ, समय अब इस सेगमेंट में थोड़ा कम रहेगा, लेकिन अपने एक्सपर्ट से हम उनके वैल्यूएबल सजेशंस ले लेते हैं, ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जिन पे हम आज ख़ास तौर से फोकस कर रहे हैं, और वो हैं वो लोग जो शुरुआत करना चाहते हैं। अनुष्का जी, क्विकली ऑफिस गोवर्स वो क्या कर सकते हैं? वो अक्सर इस बात का हवाला देते हैं कि साहब हमारे पास तो टाइम ही नहीं है।
ये तो बिल्कुल गलत बात है कि आपके पास वक्त नहीं है। हम कहते हैं कि योगा आप अपने डेस्क से भी उठे, अपने चेयर से खड़े हो जाइए, पाँच मिनट दीजिए, पूरी बॉडी स्ट्रेच हो सकती है।
हम्म
तो आप डेफिनेटली जो पाँच मिनट कई, कई आजकल तो चेयर योगा जो कि ऑफिस के अंदर ही हुआ जा सकता है, आप अपने जब आपको ब्रेक मिले तो आप अपने डॉग, क्योंकि आप लोग लैपटॉप पे काम करते हैं तो पूरा टाइम आपकी स्पाइन झुकी हुई है, आपका सर झुका हुआ है, तो यही तो शुरुआत है आपकी बॉडी के पॉस्चर की आ, को ख़राब होने का जो शुरुआत है वो यहीं से ही है।
जी। हम्म
तो आप खड़े हो जाइए, अपने चेयर से खड़े हो जाइए। ताड़ आसना है, त्रियाक आसना है, साइड स्ट्रेचेस जो होते हैं, फॉरवर्ड बेंडिंग है, उत्तान आसना है, ये सारे जो एक एक हम कटी चक्रासना करते हैं जो कि स्पाइन की रोटेशन बोली जाती है, ये छोटे छोटे आसना आप खड़े होकर के कहीं पे भी कर सकते हैं।
बिल्कुल, यानी कि इच्छा शक्ति होने की जरूरत है, बाकी आप योग कैसे भी कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको इच्छा शक्ति दिखानी है।
दूसरा, आजकल ऑनलाइन
फटाफट से ज्योति, <coughs> आजकल डिजिटल डिटॉक्स की तलाश में लोग रहते हैं और कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है, दिन भर घुसे रहते हैं हम सब लोग मोबाइल में, ऐसे लोगों के लिए क्या कहेंगी, आ, कुछ योग से क्या वो डिजिटली डिटॉक्स हो सकते हैं?
सो सिंपली मैं उनको बोलती हूँ कि एटलीस्ट जब आप वर्क अपने वर्क स्टेशन पे हैं और आप काम कर रहे हैं तो एटलीस्ट हाफ एन आवर या वन आवर के बीच में आपको उठ के खड़े होके एटलीस्ट अपनी बॉडी को मूव करना है। एंड बॉडी मूवमेंट बहुत ज़रूरी है, अपने शोल्डर्स को रोटेट करना, अपने रिस्ट को मूव करना एंड अपने हैंड्स मूवमेंट थोड़ी सी इंक्रीज करना, स्ट्रेचिंग करना, these are very important things. अगर आप खड़े होके with in half an hour में अगर आप खड़े हो रहे हैं और अपनी बॉडी को मूव कर रहे हैं तो I think आधी प्रॉब्लम तो यहाँ सॉल्व हो जाती है। एंड दूसरी दूसरी I think हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है कि व्हेनेवर you, जब भी आप काम कर रहे हैं तो I think हमें पोस्चर पे काम करना बहुत ज़रूरी है, बैक को सही रखना एंड अपने शोल्डर्स को सही रखना। जब भी हम काम कर रहे हैं तो हमारे I think ज़्यादातर सबके शोल्डर्स बेंड हो रहे हैं, आगे की तरफ फॉरवर्ड बेंड हो रहे हैं। I think हमें अपने पोस्चर्स पे काम रखना चाहिए। नॉर्मल स्ट्रेचिंग अगर करना स्टार्ट कर दे सब लोग तो I think वो जो स्ट्रेस आता है आपके शोल्डर्स पे, because आज के टाइम में सर्वाइकल होना, इतने बहुत तरीके के पेन, बैक पेन होना, इस तरीके के पेन इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं बिकॉज ऑफ वर्क। तो आई थिंक हमें अपनी स्ट्रेचिंग अगर इंक्रीज़ कर देंगे, थोड़ी थोड़ी देर में मूव करना, तो आई थिंक कहीं ना कहीं बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी आएगी एंड बॉडी उतना ही मूव करना स्टार्ट कर देगा एंड कोई पेन नहीं रहेगा।
जी।
And one more thing I want to add, जहाँ पे मैं स्ट्रेचिंग करवाती हूँ विद दुपट्टा, घर की चीज़ें मैं हमेशा अपने फंडा में करवाती हूँ, तो I use dupatta but now I have only the towel. तो आई जस्ट मैं उनको हमेशा ये बताती हूँ कि how you can do the stretching with dupatta, how you can just work on your shoulders, work on your arms. I think these are very important stretching जो आई थिंक हमें करना चाहिए।
बिल्कुल, और ये एक ऐसी चीज़ है, देखिए आपने तो तौलिया का ही एग्जाम्पल दे दिया, आ, आ, अनुष्का ने बताया कि चेयर पर ही आप कैसे चेयर योगा कर सकते हैं। तो आपसे बातचीत करके लगता है कि इतनी छोटी छोटी चीज़ें हमारे आसपास हैं जहां से हम शुरुआत कर सकते हैं, चाहे आपको कोई बीमारी है या नहीं है, चाहे आप स्वस्थ हैं, चाहे आप किसी बीमारी से जूझ रहे हैं, सबके लिए yoga is for all, for everyone, any time. लेकिन हाँ, एक्सपर्ट की देखरेख में ज़रूर करें, ये आप कतई ना भूलें। शुरुआत आप कहीं से भी कर सकते हैं, बस आपको दिखानी है इच्छा शक्ति और करनी है एक शुरुआत। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत शुक्रिया अनुष्का आपका, थैंक यू सो मच वक्त निकालने के लिए। ज्योति आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और इरा भी हमारे साथ जुड़ी थी, थोड़ा सा उनके साथ कनेक्शन में इश्यूज आए, लेकिन उन्होंने भी वैल्यूएबल insights दिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। नमस्कार।